हाई प्रेंद्स आयम आन्या और वेलकम यू इन माइ चानल कंप्यूटिंग विद आन्या सो गई इस चानल में हम लोग कंप्यूटर से रेलेड़ कुछ टॉपिक्स पढ़ेंगे जो कि हमारे बुक्स में होते हैं और मैं जित्ता आपको बेटर समझा सकते हूं मैं उत्ता ट् आपको इस चानल रहे हैं और आज हम सीखेंगे भी थोड़ा सो चलिए सबसे पहले मैं अपने आपको इस चानल रहे हैं वाइप पे कर रहे हैं और अब हमारा होगा चाप्टर वान नो यौर कंप्यूटर चो कि हमारा परस्टे और आज हम लोग दो टॉपिक्स अपने एक तो हम यह क्लियर कर लेंगे यह यहां पर प्रेजंटेशन टाइप बनाई थी माइक्रोसोफ वार्ड में पहले मैं सुख रहे थी कि माइक्रोसोफ्ट मितलब सॉरी प्रेजंटेशन बनाऊंगे पावर पॉइंट में बट रसा नहीं हो पाया है कुछ इश्यू होगा है तो इसलिए मैंने सूचा माइक्रोसोफ वर्ड में बना देती हूं और गाइस इतना बोरिंग भी नहीं क्योंकि आगे मतलब इसमें तो पिच्छ नहीं डाल पाई बट आगे मैंने बहुत थारी पिच्छ जाट किया है क्योंकि कुछ चीज़े तो हम जानते हैं बट कुछ दिखती हैं कैसी होती हैं so without any other thing now let's start so guys first topic है हमारा computer system and a computer system is a combination of two parts that are hardware and software computer system दो चीज़े दो पार्ट से मिलकर जो होता है वो बनता है जैसे हम कहते हैं hardware and software और you can find computer and laptops at homes, shops, chemist shop, schools and malls so इसका मतला यह हुआ कि हमें computer या laptop अपने घर में practicals के लिए यूज करते हैं and shops पे यूज होते हैं chemist shop पे यूज होते हैं and schools में malls में और भी बहुत जगाव पे यूज होते हैं तो इसे मतलब computer system का पूरा चलता ही रहता है okay so now second topic types of computer system so there are two types of computer system that are hardware and software as we read in the previous topic तो दो type के computer system होते हैं hardware and software अब भी हम लोग पढ़ेंगे hardware के बारे में थोड़ा सा यानि वो क्या होता है बाकी का जो है वो हम लोग पढ़ेंगे अपनी next video में तो hardware होता है hardware is that physical part in which we can see and touch it very easily actually hardware होता है जैसे keyboard होते हैं and screen होती है mouse होता है printer होता है joystick वगएरा यह सब चो होते हैं हो hardware होते है क्यों क्योंकि हम इने देख सकते हैं हम इने touch कर सकते हैं अब जिसे screen के लिए जो जो computer में systems डाले होते हैं वहोता है हमारे software क्यों क्योंकि हम ना ही उसे देख सकते हैं ना हम उसे touch कर सकते हैं सो इसलिए hardware वो software में यह अंतर होता है एंड आप hardware और software बहुत असानी से पहचान सकते हो जब हम software पढ़ेंगे तब आपको इन दोनों में difference भी पता चल जाएगा and हम लोग इस चानल के जरीए बहुत मज़े करने वाले हैं तो आज की वीडियो अचली मैं यहीं पर खतम करूंगे क्योंकि हमारे दो टॉपिक जैसे मैंने कहा था क्लियर हो गए हैं तो अब हम क्या करें and guys I am so sorry for that hesitation क्योंकि first video में थोड़ी hesitation होती है अब जब आप मेरे साथ खुलेंगे मिलेंगे तो मुझे कहां होगी hesitation और आपको भी शायद मेरी वीडियो बहुत पसंद है so friends please like share and subscribe my channel because I need a support and हम लोग बहुत सारी मस्ती करेंगे in Sundays में बहुत मस्ती वाली वीडियो भी बनाऊंगी and आज है Tuesday so bye